अगर दोस्तों आप छोटे Creators हो और दोस्तों आप अपने चैनल पर डेली वीडियो को अपलोड करते हो, लेकिन दोस्तों आपके वीडियो पर ना व्यूज आता है ना आपका वीडियो का इंप्रेशन जाता है, तो ऐसा दोस्तों आप सभी लोगों का इसलिए होता है क्योंकि आप सभी लोगों का वीडियो को अपलोड करने का जो टाइमिंग होता है दोस्तों वो आपको पता नहीं होता है और इसीलिए आपका वीडियो का इंप्रेशन नहीं जा पाता है। क्योंकि दोस्तों आपके भी चैनल पर हर एक यूट्यूबर्स के चैनल पर दोस्तों ऑडियंस का आने का एक टाइमिंग होता है और आपके चैनल पर दोस्तों कितने समय में कितने बजे आपके ऑडियंस आपके चैनल पर आते हैं आपको ये पता लगाना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, तभी जाकर दोस्तों आपके चैनल पर व्यूज आएंगे और आपका वीडियो का इंप्रेशन भी youtube भेजेगा। बहुत सारे बड़े बड़े यूट्यूबर्स आपको दोस्तों और आप बहुत सारे Creators के वीडियो को देखे होंगे कि आपको वो बताते हैं कि आप इतने बजे वीडियो को अपलोड करो, आप सुबह अपलोड करो, आप शाम को करो, आप बारह बजे करो, आप एक बजे करो, इस तरह से आपको तरह तरह के बातों को बताया जाता है। लेकिन दोस्तों आपको जो वाई टी स्टूडियो होता है आपके चैनल के हिसाब से आपको खुद ही बताता है आप सभी लोगों को किस टाइम में और कब वीडियो को अपलोड करना है, ये आपका जो वाई टी स्टूडियो है खुद ही बताता है। क्योंकि दोस्तों आपके चैनल के हिसाब से जो आपका वाई टी स्टूडियो है वो आपको खुद ही बताएगा कि आपको किस टाइम में और कितने बजे आपके अपने वीडियो को अपलोड करना है और कितने बजे आपके चैनल के ऑडियंस आपके चैनल पर आते हैं, आपका वाई टी स्टूडियो ही बताता है। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों आप सभी लोग भी जान पाओगे कि आखिर आपका Video Upload करने का सही टाइमिंग क्या है, आपका वाई टी स्टूडियो में किस तरह से बताता है, आज की इस वीडियो में आपको मैं दिखाऊंगा। और आप भी दोस्तों उसी टाइमिंग में अपने वीडियो को अपलोड कीजिएगा। अगर आप उस टाइमिंग में अपने वीडियो को अपलोड करते हो और आप डेली उसी टाइमिंग में अपने वीडियो को अगर अपलोड करोगे दोस्तों तो समझो कि आपके चैनल पर व्यूज भी आएंगे, आपका वीडियो का इंप्रेशन भी youtube भेजेगा और आपका चैनल दोस्तों धीरे धीरे ग्रो भी होने लगेगा। तो दोस्तों आज का ये जो वीडियो है आप सभी लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आप सब वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और अगर वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। मेरे चैनल पर आप नए हो तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा। तो चलिए दोस्तों बिना देर किए हुए बढ़ते अपने वीडियो की तरफ।
तो दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है कि आप सभी लोगों को अपने वाई टी स्टूडियो को ओपन करना है। अगर दोस्तों आप यहाँ पर वीडियो को स्किप कर देते हो तो आपको समझ में नहीं आएगा और आप सभी लोग भी अपने चैनल पर ढूंढते रह जाओगे, आप अपने वाई टी स्टूडियो में खोजते रह जाओगे कि आखिर कहाँ पर मेरा वीडियो का टाइमिंग है। तो इसीलिए दोस्तों आप यहाँ पर देख लो और अच्छे से आप ध्यान से देखिएगा और वीडियो को तो जरा से भी स्किप मत कीजिएगा। दोस्तों यहाँ पर जब आप अपने वाई टी स्टूडियो को ओपन करोगे तो यहाँ पर आपको एक एनालिटिक्स का ऑप्शन दिखेगा, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। इस पर आप क्लिक करोगे दोस्तों तो यहाँ पर आपका जो व्यूज है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पर इधर स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर आपका वीडियो का वॉच टाइम देखने को मिलता है। तो दोस्तों यहाँ पर हम सीधे मुद्दे की बात करेंगे, आपके चैनल का कौन सा टाइमिंग है यहाँ पर आपको वाई टी स्टूडियो खुद ही बताएगा, वो अभी मैं आपको लाइव दिखाने वाला हूँ। और आपके भी चैनल में दोस्तों अलग अलग सभी का टाइमिंग होता है, तो आप यहाँ पर ध्यान से देखिएगा और वीडियो को जरा सा भी स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर बताते हैं।
कि यहाँ पर आप देख रहे हो जो कि एक मिलेगा ऑडियंस का ऑप्शन, तो यहाँ पर आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर आप क्लिक करोगे दोस्तों तो यहाँ पर आप ऊपर में देख सकते हो जो कि एक लिखा हुआ है रिटर्निंग व्यूअर्स, यानी दोस्तों आपके चैनल पर कितने सारे व्यूअर्स रिटर्न आ रहे हैं, कितने नए हैं, यहाँ पर आपको वाईटी स्टूडियो खुद ही बताता है। जैसा कि यहाँ पर देख रहे हो जो कि इस कलर का जितने भी सारे यहाँ पर दिख रहे हैं इस तरह का ग्राफ, ये कितने हैं, तो ये है रिटर्निंग व्यूअर्स। और यहाँ पर ऊपर में आप देख सकते हो जो कि ये ब्लू वाला जो यहाँ पर ये न्यू व्यूअर्स, यानी कि दोस्तों आपके चैनल पर कितने सारे न्यू व्यूअर्स आ रहे हैं, यहाँ पर आपको इस तरह से ग्राफ यहाँ पर बना हुआ दिख जाएगा ऊपर में। तो इस तरह से आपको यहाँ पर बताता है कि आपके कितने नए व्यूअर्स हैं और कितने यहाँ पर आपके रिटर्निंग व्यूअर्स आ रहे हैं। और इसके बाद यहाँ पर जब ऊपर की ओर स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर आप एक देख सकते हो जो कि लिखा हुआ है when your viewers are on YouTube, यानी कि दोस्तों आपके चैनल पर कब व्यूअर्स आ रहे हैं यहाँ पर आपको वाईटी स्टूडियो खुद ही बताता है। जैसा कि यहाँ पर देख रहे हो जो कि तेईस बजकर उनसठ मिनट, यानी कि दोस्तों कितने बजे, दस बजे। इसका मतलब कि दोस्तों मेरे चैनल पर दस बजे देख सकते हो एक भी व्यूअर्स नहीं आए हुए हैं। और यहाँ पर आपको ये सप्ताह का नाम दिखाता है जो कि है संडे, एक है मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे और फ्राइडे और सैटरडे, यानी कि यहाँ पर आपका सप्ताह में दिखाता है कि आपके कौन कौन दिनों में कि और कितने टाइम में आए हुए हैं। यहाँ पर आपको वाईटी स्टूडियो बताता है। दोस्तों आपके भी चैनल में ये वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा। आपको क्या करना है, अपने वाईटी स्टूडियो को ओपन करने के बाद यहाँ पर आ जाना है और यहाँ पर आपको इस तरह से लिखा हुआ दिख जाएगा जो कि आपको अट्ठाईस दिनों का यहाँ पर दिखाता है। इसका मतलब कि दोस्तों आपके चैनल पर कितने बजे व्यूअर्स आते हैं यहाँ पर आपको दिखाएगा। कैसे दिखाएगा आप ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर आप देख रहे हो जो कि ज़्यादा यहाँ पर डार्क जो कलर है, इसका मतलब कि बहुत ज़्यादा व्यूअर्स आ रहे हैं इस टाइम में। यहाँ पर और भी देख सकते हो जो कि यहाँ पर मेरा बहुत ज़्यादा डार्क है। इसी तरह से और भी देख सकते हो जो कि यहाँ पर वेडनेसडे को, यहाँ पर सैटरडे को, यहाँ पर फ्राइडे को और यहाँ पर थर्सडे को देख सकते हो किस तरह से व्यूअर्स आए हुए हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा डार्क कलर है। यानी कि दोस्तों यहाँ पर जितना ज़्यादा डार्क दिख रहा है आपको, आपको उसी टाइम में अपने वीडियो को अपलोड करना है। यहाँ पर देख सकते हो जो कि मेरा यहाँ पर सत्रह बजकर उनसठ मिनट यानी कि पाँच बजकर उनसठ मिनट शाम को मैं जब अपने चैनल पर वीडियो को अपलोड करूंगा तो मेरे चैनल पर दोस्तों वीडियो का इंप्रेशन भी यूट्यूब भेजेगा और इसी टाइमिंग में मेरे चैनल पर ऑडियंस आते हैं और मेरे चैनल पर विजिट करते हैं और मेरे वीडियो को ढूंढते हैं। तो अगर आप इसी टाइमिंग में अपने वीडियो को अपलोड कर दोगे दोस्तों तो समझो कि आपके चैनल का इंप्रेशन भी यूट्यूब भेजेगा और डेली आप उसी टाइमिंग में अपने वीडियो को अपलोड करोगे तो समझो कि आपका चैनल ग्रो भी होने लगेगा। तो इस तरह से दोस्तों आप पता लगा सकते हो कि आपके चैनल पर कितने बजे का टाइमिंग है, आप कितने बजे वीडियो को अपलोड करना चाहिए, आपको सारा चीज को यहाँ पर आपका वाईटी स्टूडियो खुद ही बताता है। तो दोस्तों अब आप समझ गए होंगे कि आपके वीडियो का सही टाइमिंग क्या है और आपको अपने वीडियो को कब अपलोड करना चाहिए। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।